नमस्कार दोस्तों, मैं राज पांडे, आप देख रहे हैं RCN टुडे। अभी की लेटेस्ट अपडेट के बारे में बात करेंगे। पूरा वीडियो ध्यान से सुनिएगा, समझने का प्रयास करिएगा। एएनएम की ज्वाइनिंग को लेकर बड़ी अपडेट है। आप कहेंगे इसके संबंध में मुझे जानकारी मिल गई, आप पहले नहीं बता पाए, तो मैं आपको बता दूं, उसी का जवाब देने के लिए मैं पहले का रिकॉर्ड रखा हूं। तो सबसे पहले मैं आपको रिकॉर्ड दिखाऊंगा, उसके बाद नोटिस दिखाऊंगा, किस तारीख को आपकी ज्वाइनिंग कितने बजे से होगी और किन किन जिलों में होगी। तो वीडियो को वॉच करेंगे, साक्ष्य के साथ पूरी जानकारी आपको दे दूंगा। यूपी ट्रिपल एस सी के माध्यम से लेखपाल का परिणाम कब आएगा, कट ऑफ क्या हो सकता है, किस स्थिति में कितना कट ऑफ जाएगा और किस स्थिति में कितना कट ऑफ जाएगा, क्या कट ऑफ में परिवर्तन होने के चांस है। अगर पूरी जानकारी चाहिए तो वीडियो को पूरा वॉच करिएगा। बैंक में नई भर्ती का विज्ञापन जारी हुआ है, कितने पद हैं, आवेदन की तिथि क्या है, आयु सीमा क्या है, क्वालिफिकेशन क्या है, पूरी जानकारी दूंगा। नई भर्ती पर विचार विमर्श मार्च से होगा। नई भर्ती की अगर हम बात करें तो यूपी ट्रिपल एस सी के माध्यम से भर्तियों का विज्ञापन जारी होने वाला है, तो वेट करिए, आप पूरा वीडियो वॉच करिए, अभी आपको सही सटीक जानकारी मिलेगी। UPPCS 2023 के विज्ञापन को लेकर बड़ी अपडेट है, पूरा वीडियो ध्यान से सुनिएगा। मैं रिक्वेस्ट करता हूं जिससे आपको पूरी बात समझ में आ जाए। और वीडियो को शेयर करना मत भूलिएगा, लाइक करना मत भूलिएगा। सही सटीक जानकारी के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाना मत भूलिएगा और ऑल पर सेलेक्ट जरूर करिएगा जिससे नोटिफिकेशन आप तक पहुँच जाए। उससे पहले आप सभी के लिए महत्वपूर्ण सूचना, अगर आप किसी भी भर्ती परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं तो आपके लिए ज़बरदस्त ऑफर आया है, बैक बाय पॉपुलर डिमांड। 18 से 20 फरवरी तक इस ऑफर का आप लाभ उठा सकते हैं। लिमिट एडिशन है, एक्स्ट्रा सिक्स मंथ आपको दिया जा रहा है Validity. आपको बता दें, अगर आप 18 महीने दो सौ उनहत्तर रुपये में 670 पर भर्ती परीक्षा की तैयारी करना चाहते हैं तो आपको RCN कूपन कोड का यूज करना पड़ेगा। RCN कूपन कोड का यूज करने पर आपको दो सौ उनहत्तर रुपये में 670 प्लस भर्ती परीक्षा की तैयारी करने का मौका मिलेगा, टेक्स्ट बुक पास मिलेगा। साथ साथ मैं आपको यह भी बताना चाहता हूँ, सैंतीस हज़ार से ज़्यादा मॉक टेस्ट भी आपको देखने को मिल जाएगा। आपको गिफ्ट के तौर पर पॉकेट एफएम भी मिलेगा इत्यादि ऑफर भी चल रहे हैं, इसका भी आप लाभ उठा सकते हैं। और मैं आपको एक बात बताना चाहता हूँ, इस टेक्स्ट बुक सीरीज से तैयारी करने पर, टेक्स्ट बुक पास लेने पर आपकी तैयारी इतनी बेहतर हो जाती है कि आपके नंबर इंक्रीज होने लगते हैं। 21 लाख से ज़्यादा स्टूडेंट इसे परचेज कर चुके हैं, ढाई लाख से ज़्यादा की नौकरी लग चुकी है। अगर आप भी sarkari naukri का सपना देख रहे हैं, बेहतर तैयारी चाहते हैं, अपने आप को इम्प्रूव करना चाहते हैं, तो टेक्स्ट बुक के टेस्ट सीरीज को आपको परचेज करके तैयारी करनी चाहिए। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, उस लिंक पर क्लिक करिए, RCN कूपन कोड का यूज करिए, डिस्काउंट के साथ दो सौ उनहत्तर रुपये में टेक्स्ट बुक पास अट्ठारह महीने के लिए परचेज करें। अभी आइए, देर मत करिए। पहली खबर के बारे में बात करेंगे। पहली खबर एएनएम की ज्वाइनिंग को लेकर है। दोस्तों बड़ी अपडेट है एएनएम न्यूज़ नियुक्ति पत्र विवरण को लेकर। मैं आपको बताना चाहता हूं, नियुक्ति पत्र का जो विवरण है यानी कि वितरण समारोह है, उसके बारे में बात कर रहा हूँ। सबसे पहले मैं नोटिस दिखाऊं, उसके बाद साक्ष्य दिखाऊं। आप यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर साफ साफ लिखा हुआ है कि जनपद का नाम लखनऊ, रायबरेली, सीतापुर, उन्नाव, कानपुर नगर, हरदोई, बाराबंकी, अमेठी, सुल्तानपुर, सौ सौ सौ, पचास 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 पचास, यहाँ पर पूरा डाटा दिया गया है। और यहाँ पर बताया गया है कि मुख्यमंत्री जी के द्वारा नियुक्ति पत्र आपको इकतीस इक्कीस फरवरी को साढ़े तीन बजे स्थान लोक भवन विधानसभा मार्ग लखनऊ में दिया जाना सुनिश्चित किया गया है। यानी कि जो नियुक्ति पत्र आपको मुख्यमंत्री जी के द्वारा दिया जाएगा उसकी फ़ोटो दूसरे दिन आपको समाचार पत्र में बड़े बड़े हेडिंग में और बड़े बड़े बैनर में देखने को मिलेगा। अब हम बात करते हैं कि मेरे द्वारा पहले आपको बताया गया था या नहीं, क्योंकि आपकी जुबान को भी बंद करना है, जिनके द्वारा यह कहा जाता है कि आप जानकारी नहीं देते हैं, पहले नहीं बता पाते हैं। तो भैया यहाँ पर देखिए, जैसा कि आप अपने स्क्रीन पर देख रहे हैं, यहाँ पर साफ साफ लिखा हुआ है सर एएनएम की ज्वाइनिंग कब होगी। यहाँ पर देखिए हर्षिता पटेल, इनके द्वारा पूछा गया था। आप कहेंगे मेरे द्वारा क्या बताया गया। देखिए एक दिन पहले, यानी कि कल नहीं परसों शाम को इनके द्वारा पूछा गया था, शाम तक। तो मेरे द्वारा कहा गया इक्कीस को। आप यहाँ देख सकते हैं इन्होंने at the rate news today, देखिए R C news today thanks sir, देखिए यहाँ पर देख सकते हैं थैंक यू सर लिखे हैं। तो जो जानकारी देता हूँ भैया, जानकारी कलेक्ट करने के बाद देता हूँ, और सबूत मुझे बार बार नहीं दिखाना चाहिए, यह भी सही है, लेकिन अगर मैं सबूत आपको ना दिखाऊं, साक्ष्य ना दिखाऊं कि मेरे द्वारा पहले बताया गया था, तो आप मुझे बख्शेंगे नहीं। कमेंट बॉक्स में ऐसे लोग वीडियो का इंतजार करते हैं जो केवल हमें बदनाम करने का ही प्रयास करते हैं, इसलिए सबूत दिखाना पड़ता है। अब हम बात करेंगे UP triple S C Lekhpal cut off को लेकर। देखिए यूपी ट्रिपल एस सी के माध्यम से लेखपाल भर्ती पर कार्य किया जा रहा है और हाई कोर्ट में जो मामला था उसका समाधान हो चुका है। अगर नंबर बढ़ने होंगे तो मेरे द्वारा पहले भी आपको बताया गया है, सभी के बढ़ेंगे, नहीं तो किसी के नहीं बढ़ेंगे। हाँ, लेकिन जो क्वेश्चन को अटैम्प्ट किए होंगे उसी के आधार पर नंबर इंक्रीज होंगे। सवाल है कि यूपी ट्रिपल एस सी के माध्यम से जब भर्ती का परिणाम आएगा तो आखिरकार कट ऑफ क्या होगा। तो मैं आप सभी को बताना चाहता हूँ कि पंद्रह हज़ार जो संदिग्ध का मामला है, आप लोगों को पता होगा, मुझे बताने की आवश्यकता नहीं। उसमें से अगर पंद्रह हज़ार को बाहर कर दिया जाए, अब कुछ लोग कहेंगे पंद्रह हज़ार संदिग्ध हैं या कंफर्म नहीं है कि सब धांधली करने वाले ही हैं, तो मैं आपको बता दूं अगर पंद्रह हज़ार धांधली करने वाले नहीं हैं, केवल दस हज़ार धांधली करने वाले हैं या आठ हज़ार धांधली करने वाले हैं या सात हज़ार धांधली करने वाले हैं, मात्र सात हज़ार को ही बाहर कर दिया जाए तो कटाव घटकर पचहत्तर से छिहत्तर हो जाएगा। यानी कि जनरल कैटेगरी में अगर आप होंगे तो पचहत्तर से छिहत्तर कटाव जाना सुनिश्चित मान ले, अगर सात हज़ार को केवल बाहर कर दिया जाए जो पंद्रह हज़ार संदिग्ध की बात की गई है। लेकिन अगर सात हज़ार को बाहर नहीं किया जाता है, पूरे डाटे के साथ परिणाम को घोषित कर दिया जाता है दोस्तों, तो मैं आपसे बताना चाहता हूं कटाव जाएगा उन्यासी टू इक्यासी। अगर कुछ को बाहर किया जाता है नाम मात्र तो अठहत्तर सतहत्तर टू उन्यासी कटाव जाने की जनरल की संभावना है। अगर ओबीसी की बात करें तो एक नंबर इधर उधर, एससी की बात करें तो लगभग सात से नौ नंबर कम जाएगा। अगर हम फीमेल की बात करें तो फीमेल का कट ऑफ और एससी का कट ऑफ आसपास रहने की संभावना है और ईडब्ल्यूएस का भी फीमेल के आसपास रहने की संभावना। कभी-कभी ऐसा देखा गया है कि एससी के आसपास चला जाता है। तो कट ऑफ के संबंध में जो मैं बता रहा हूँ, एक्सपेक्ट इसलिए कर रहा हूँ, संभावित इसलिए है क्योंकि पंद्रह हज़ार के संबंध में कोई भी आयोग के द्वारा डाटा नहीं दिया गया कि हमने बाहर किया, कितने बाहर किया, किस पर कार्रवाई की गई, इस पर कुछ बात नहीं बताया गया। बात क्यों नहीं बताया गया, नोटिस क्यों नहीं जारी की, लोगों को सूचित क्यों नहीं किया गया, यह बात समझ में नहीं आ रहा है। लेकिन जो कंडीशन मैं आपको बता रहा हूँ उस कंडीशन में कट ऑफ यही हो सकता है जो अभी मेरे द्वारा बताया गया है। तो नोट कर लेना दोस्तों, अगर इससे विपरीत कट ऑफ जाए तो कहिएगा। अब परिणाम की बात करें तो परिणाम कब आएगा, तो ये परिणाम के संबंध में इस चैनल के माध्यम से पहले भी आपको बताया गया पंद्रह मार्च के तो पहले आएगा नहीं, पंद्रह मार्च के बाद परिणाम जारी करने की तैयारी चल रही है। वैसे काम फास्ट तरीके से किया जा रहा है, सब कुछ सही रहा तो पंद्रह मार्च के बाद आपको परिणाम देखने को मिल जाएगा। अब हम बात करते हैं नई भर्ती पर विचार विमर्श को लेकर। आपको मालूम होगा कि उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग को कई भर्तियों का अधियाचन पहुंच चुका है। कई भर्तियों का, एक भर्ती नहीं, कई भर्तियों का। कौन सी भर्ती आपको मार्च टू अप्रैल में देखने को मिलेगी, तो एजीटीए या वीडियो के वैकेंसी देखने को मिलेगी। बिग वैकेंसी होगी, पदों की संख्या अधिक होगी। लेकिन पैंसठ के नीचे वाले अगर उम्मीद कर रहे हैं कि वो मुख्य परीक्षा में बैठने को पाएंगे तो मुझे नहीं लगता कि पाएंगे। एजीटीए में पा सकते हैं, कट ऑफ बहुत कम जाएगा, इतना कम जाएगा उतना आप करके आए होंगे। लेकिन वीडियो की अगर बात करें तो पैंसठ तक कट ऑफ जाने की संभावना, उससे नीचे वाले मुझे नहीं लगता कि मुख्य परीक्षा में बैठ पाएंगे, क्योंकि वीडियो में एक प्लस पॉइंट है कि साइंस और एग्रीकल्चर वाले अप्लाई करेंगे। अगर बीपीओ की वैकेंसी आएगी तो कट ऑफ जो है लगभग अड़सठ से लेकर बहत्तर तक जाने की संभावना है। इसलिए बीडीओ में एक चांस दिखता है, लेकिन बीपीओ में पैंसठ वालों का चांस नहीं दिखता है। तो आप वेट करिए, मार्च टू अप्रैल विचार विमर्श हो रहा है। मार्च में इसके संबंध में मीटिंग होगी, डिसाइड होगा, जो जिस वैकेंसी पर डिसाइड होगा मुहर लगेगी, उसी वैकेंसी का नोटिफिकेशन जारी कर दिया जाएगा। अब हम बात करेंगे बैंक में नई भर्ती को लेकर। बैंक में नई भर्ती का विज्ञापन दोस्तों आ गया है, आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं। यहाँ पर साफ साफ बताया गया है कि आवेदन शुरू सोलह फरवरी दो हज़ार तेईस से, ऑनलाइन आवेदन करने की अंतिम तिथि अट्ठाईस दो दो हज़ार तेईस, वेतन परीक्षा शुल्क की अंतिम तिथि अट्ठाईस दो दो हज़ार तेईस, परीक्षा तिथि अनुसूची के अनुसार एडमिट कार्ड उपलब्ध होगा परीक्षा से सात दिन पहले। आवेदन शुल्क की अगर हम बात करें, सामान्य ओबीसी ईडब्ल्यूएस का आठ सौ पचास रुपये, S C S T P H का एक सौ पचहत्तर रुपये, debit card, credit card, net banking के माध्यम से परीक्षा शुल्क का भुगतान आप कर सकते हैं। इंडियन बैंक में एसओ की पोस्ट आई हुई है, यहाँ पर साफ साफ आप देख सकते हैं। आयु सीमा की गणना एक एक दो हज़ार तेईस तक की जाएगी। मैं आप सभी को बताना चाहता हूँ कि न्यूनतम आयु सीमा पोस्ट वार जो बताया गया वह बीस वर्ष है, अधिकतम आयु सीमा पोस्ट वार चालीस वर्ष निर्धारित की गई है।
पोस्ट वाइज आयु सीमा विवरण के लिए पूरा आपको अधिसूचना पढ़ना होगा। मैं आपको साठ में जानकारी दे रहा हूँ। कुल पदों की संख्या की अगर हम बात करें तो 203 है। अब किस प्रकार के पोस्ट है इस पर बात कर लेते हैं, उससे पहले आपको क्वालिफिकेशन के संबंध में जानकारी दे देते हैं। अगर आप bachelor degree, master degree, CA, BTech हैं और आपके पास अनुभव विवरण के साथ पोस्ट वाइज योग्यता है तो आप आवेदन कर सकते हैं। आपको बता दें कि वित्तीय विश्लेषक के 60 पद हैं, जोखिम अधिकारी के 15 पद हैं, आईटी कंप्यूटर अधिकारी के 23 पद हैं, सूचना सुरक्षा के 7 पद हैं, मार्केटिंग अधिकारी के 13 पद हैं, कोषागार अधिकारी के 20 पद हैं, विदेशी मुद्रा अधिकारी के 10 पद हैं, उद्योग विकास अधिकारी के 50 पद हैं और मानव संसाधन अधिकारी के 5 पद हैं। तो शैक्षिक अर्हता के अनुसार अगर आपके पास शैक्षिक अर्हता है तो आप आवेदन जरूर करिएगा, चूक मत करिएगा। समय कब निकल जाएगा आपको पता नहीं चलेगा। अब बात करेंगे हम पीसीएस 2023 की नोटिफिकेशन को लेकर। उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग के द्वारा पीसीएस का नोटिफिकेशन कब आएगा, इस चैनल के माध्यम से आपको बताया गया था 18 से 21। दोस्तों मंगलवार या बुधवार तक आपको नोटिफिकेशन जो है उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग की वेबसाइट पर देखने को मिलेगा। पदों की संख्या बहुत अधिक नहीं है, लेकिन इतना आश्वासन दिया गया है कि पदों की संख्या प्रारंभिक परीक्षा परिणाम आते आते इंक्रीज हो जाएगी। अब देखना होगा आगे क्या होता है, कोई अपडेट मिलेगा तो इस चैनल के माध्यम से आपको सूचित किया जाएगा। सही सटीक जानकारी के लिए भी चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबाएं, ऑल पर सेट करें। वीडियो को पूरा ध्यान से सुना करें। पूरा वीडियो सुनने के लिए आपका दिल से धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत दोस्तों, नमस्कार।